नमस्कार and welcome to TechAffairs. मेरा नाम है सूरज। नाउ आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, अभी recently ministry of earth sciences ने लॉन्च किया है भारत का पहला मैंड ओशन मिशन जिसका नाम है समुद्रयान। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे ये समुद्रयान है क्या। बेसिकली इसका लिटरल मीनिंग जो होता है वो यही है कि जैसे एक टेक्नोलॉजिकली एडवांस व्हीकल जो कि समुद्र में जाएगा और वहाँ पर जितने भी इम्पोर्टेंट मिशंस हैं जैसे रिसर्च हैं उनको ये करेगा, मिनरल्स की खोज और भी जितने इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनकी। आने वाले कुछ मिनटों में अभी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि वो क्या-क्या खोजें होंगी बेसिकली इस मिशन के द्वारा। तो डिस्कस करते हैं इसको, ये क्या है, बहुत कुछ जानने को मिलेगा आपको। स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपको कुछ आर्टिकल यहाँ पर आप देख सकते हैं, द हिंदू का एक आर्टिकल है, Samudrayaan project for deep ocean mission exploration launched. Also अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको सभी लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएंगी। इसके साथ आप मुझसे जुड़ सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पेज पर भी। और आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए, इसका आंसर मैं आपको दूंगा इस वीडियो के एंड में। काफ़ी एक सिंपल सा क्वेश्चन है जीके का, which is the deepest point in the ocean of the world. चार ऑप्शन आपके पास हैं, चैलेंजर डीप जो कि मेरियाना में है, और ब्राउनसन डीप जो कि पुर्तो रिको ट्रेंच में है, और तीसरा फैक्टोरियन डीप साउथ सैंडविच ट्रेंच में है, और चौथा इंडियन ओशन जावा में। राइट आंसर आप अपना कमेंट करके बताइए। वेल, अब इसके बारे में समझ लेते हैं न्यूज़ क्या थी अभी रिसेंटली। तो अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस ने चेन्नई में भारत का पहला मानवयुक्त महासागर मिशन समुद्रयान लॉन्च किया है। भारत इस प्रमुख महासागर मिशन में अमेरिका, रूस, फ्रांस, जापान और चीन जैसे देशों के साथ एक इलीट क्लब में शामिल हो गया है, क्योंकि देखिए अभी के लिए यही कुछ चुनिंदा देश हैं जिनके पास ऐसी गतिविधियों के लिए विशिष्ट तकनीकी और वाहन उपलब्ध हैं। अब हम बात कर लेते हैं समुद्रयान के बारे में, ये है क्या प्रोजेक्ट। यह भारत का पहला अद्वितीय मानवयुक्त महासागर मिशन है जिसका उद्देश्य गहरे समुद्र में अन्वेषण और दुर्लभ खनिजों के खनन के लिए पनडुब्बी के माध्यम से व्यक्तियों को भेजना है। यह गहरे पानी के नीचे अध्ययन के लिए तीन व्यक्तियों को मत्स्य सिक्स थाउजेंड नामक पनडुब्बी, मानवयुक्त पनडुब्बी में छः हज़ार मीटर या फिर आप कह लीजिए छः किलोमीटर की गहराई तक समुद्र में भेजेगा। इसके साथ ही पनडुब्बियाँ केवल दो सौ मीटर तक की गहराई तक जाती हैं, लेकिन ये जो व्हीकल है ये छः हज़ार करोड़ रुपए के डीप ओशन मिशन का ही एक हिस्सा है। और आप इस मैप में देखिए, एक चीज़ को समझिए कि अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आखिर भारत कहाँ कहाँ पर इसकी माइनिंग कर सकता है। अब ऐसा नहीं है कि हिंद महासागर में भारत कहीं भी माइनिंग कर, कर सकता है। इसके लिए एक अथॉरिटी बनाई गई है, Sea bed authority, international sea bed authority, जो कि समुद्र में सभी देशों को अलग-अलग उनके अनुसार उनको एक एरिया अलॉट करती है कि आप यहाँ पर अपनी माइनिंग कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं। तो भारत को जो एरिया अलॉट किया गया है इंडियन ओशन में, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर भारत अपनी माइनिंग करेगा। और वेरियस कंट्री जो हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, उन, उनकी भी आप पोजीशन देख सकते हैं कि किसको कहाँ पर कौन सा एरिया अलॉट किया गया है। अटलांटिक ओशन में अमेरिका को देखिए, यूएसए को यहाँ पर, और चाइना को आप देख सकते हैं, जापान को, सब वेरियस ऐसे जो एरिया हैं वो अलॉट किए गए हैं इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी द्वारा। और जो कि सबसे बड़ा एरिया माना जाता है क्लैरियन क्लिपर्टन जोन, यहाँ पर बताया जाता है कि जो पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स हैं, जो खनिज हैं, वो सबसे अधिक मात्रा में यहाँ पर उपलब्ध हैं, ऐसा इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी ने बताया है। तो ये आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है basically exam point of view से। तो आगे बढ़ते हैं, अब हम बात कर लेते हैं डीप ओशन मिशन की, ये क्या है। और मैं आपको बता दूं इसके बारे में थोड़ा सा। डीप ओशन मिशन पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, और ऐसा नहीं है कि ये जो अभी रिसेंटली मत्स्य सिक्स थाउजेंड या फिर समुद्रयान मिशन जो लॉन्च किया गया है ये अभी अचानक से आया है, नहीं, इस पर कई सालों से काम चल रहा है, बात चल रही है, जिसे अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है। और साथ ही डीप ओशन मिशन को ही इसका नाम ही बदलकर समुद्रयान अब रखा गया है। ये कुछ नया नहीं है, बेसिकली डीप ओशन मिशन का ही एक रिवाइज्ड वर्जन आप कह सकते हैं। <clears throat> इसे जून 2021 में मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज द्वारा अनुमोदित किया गया था। इसका उद्देश्य समुद्री संसाधनों का पता लगाना तथा समुद्री संसाधनों के सतत उपयोग के लिए गहरे समुद्र में टेक्नोलॉजीज का विकास करना और भारत सरकार की ब्लू इकोनॉमिक इनिशिएटिव्स का समर्थन करना है। पाँच वर्ष की अवधि में मिशन की कुल अनुमानित लागत, लागत जो है वह लगभग चार हज़ार सतहत्तर करोड़ रुपए है रखी गई है और इसे विभिन्न चरणों में लागू किया जाएगा। अब इसके हम कुछ एडवांटेज की बात करें। देखिए जो डीप ओशन मिशन है वो कंसिस्ट करता है the following six, six major components. तो इनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला है इसके तहत development of technologies for deep sea mining and manned submersible. यानी कहने का मतलब इसके अंतर्गत जो डीप सी माइनिंग के लिए जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उनका विकास करना, साथ ही मैन सबमर्सिबल व्हीकल जो हैं उनको विकसित करना इसके अंतर्गत आता है। साथ ही development of ocean climate change advisory services का विकास करना भी है। साथ ही technological innovation for exploration and conservation of deep sea biodiversity, यानी किस तरीके से हम अपनी बायोडाइवर्सिटी को और इम्प्रूव कर सकते हैं इसके माध्यम से, ये भी इसमें शामिल है। Deep ocean survey and exploration Also energy and fresh water from ocean, यानी ओशन से हम किस तरीके से फ्रेश एनर्जी को मतलब जनरेट कर सकते हैं, टैप कर सकते हैं, फ्रेश वाटर को किस तरीके से यहाँ पर हम निकालते हैं। साथ ही advance marine station for ocean biology, आपको पता होगा कि अंटार्कटिका में कई सारे जो है स्टेशन बनाए गए हैं वहाँ के वेदर को study करने के लिए, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। उसी तरीके से अब जो हमारी ओशन है, ओशन में, डीप ओशन में एडवांस मरीन स्टेशन बनाए जाएंगे इस खनिज को, सी बैंड जो है उसको समझने के लिए, वहाँ पर और अधिक हम किस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, रिसर्च को बढ़ा सकते हैं, इसको समझने के लिए। नाउ अब हम बात कर लेते हैं जो हमारा सबमर्सिबल व्हीकल है उसके बारे में। मत्स्य 6000 यह स्वदेशी रूप से विकसित मानवयुक्त सैन्य पनडुब्बी है। यह मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस को gas hydrate, polymetallic manganese nodule, hydrothermal sulphide और कोबाल्ट क्रस्ट जैसे संसाधनों की प्राप्ति हेतु गहरे समुद्र में अन्वेषण की सुविधा प्रदान करेगा, जो लगभग 1000 से पाँच साढ़े पाँच हज़ार मीटर के बीच गहराई पर पाए जाते हैं। और पॉलीमेटेलिक नोड्यूल, जिसे मैग्नीज नोड्यूल भी कहा जाता है, एक कोर के चारों ओर लोहे व मैग्नीज हाइड्रोक्साइड की संकेंद्रित परतों से निर्मित समुद्र तल पर स्थित खनिज होते हैं। और आप इसका इमेज एक देख सकते हैं पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स का यहाँ पर। और आप रिसेंटली अभी अक्टूबर में, अक्टूबर महीने में 2021 में ये आप देख सकते हैं, इसी जो ये शिप है इसके माध्यम से इस मत्स्य 6000 को समुद्र डीप ओशन में उतारा गया था करीब 500 मीटर की गहराई पर। और फर्दर जितने भी अभी और इस पर टेस्ट होंगे इन फ्यूचर वो इसके माध्यम से किए जाएंगे, क्योंकि देखिए अभी, अभी के लिए तुरंत जो है इंसानों को नहीं उतारा जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये जो मत्स्य 6000 है इसको उतार कर पानी में इस पर टेस्ट किया जाएगा कि क्या ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है, कि जो वाटर प्रेशर है क्या वो इसको झेल पा रहा है या नहीं। वेल, आगे बढ़ते हैं, अब हम बात कर लेते हैं deep sea vehicle Matsya 6000 under the Samudrayaan projects aim. जो मत्स्य 6000 है इसके एम के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो, तो इसका पहला एम है to send humans under water for deep sea exploration. इसके माध्यम से ह्यूमंस डीप ओशन में जा जाके डीप सी को एक्सप्लोर करेंगे। साथ ही it is a 5 year project at an estimated cost of 350 crore, यानी इसकी जो लागत है मत्स्य 6000 की वो 350 करोड़ रुपए है। It is a capable of carrying 3 human beings in titanium alloy personnel ship sphere of 2.1 meter diameter enclosed space with an endurance of 12 hours and additional hours in case of emergency situation. Now इसके सिग्निफिकेंस की बात करें तो इससे स्वच्छ ऊर्जा, पेयजल और नीली अर्थव्यवस्था हेतु समुद्री संसाधनों का पता लगाने के लिए और अधिक विकास के रास्ते खुलेंगे। साथ ही विकसित देश पहले भी इसी तरीके के समुद्री मिशन पूर्ण कर चुके हैं। भारत विकासशील देशों में पहला देश है जिसने गहरे समुद्र में मिशन को अंजाम दिया है।
सो, इससे रिलेटेड जो अन्य इनिशिएटिव्स हैं तो उसके उनके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो India Norway task force on blue economy for sustainable development, also Sagarmala project, O smart, integrated coastal zone management और नेशनल फिशरीज पॉलिसीज़ जो कि इससे संबंधित है। आयो और अभी आपको कुछ एक इंटरेस्टिंग पॉइंट बताऊं तो with the advancing sub sea technologies the recent Fendouzhe manned submersible developed by China in 2020 has touched 11,000 meter water depth. आपको पता होगा कि चाइना ने 2020 में जो अपना सबमर्सिबल व्हीकल डेवलप किया था जिसका नाम फेंड्यूज था, उसने समुद्र में डीप ओशन मिशन में 11,000 मीटर की डेप्थ में जाकर, अ, मतलब इतना, इतनी गहराई तक वो, वो चला गया था डीप, अ, ओशन में, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। और वेल, वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पर जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, which is the deepest point in the ocean of the world. तो इसका करेक्ट ऑप्शन है पहला चैलेंजर डीप, जो कि मैरियाना ट्रेंच में है। इसके बारे में आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेज में कि इसकी गहराई मैरियाना ट्रेंच की। ऑल्सो जितने भी ये ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, सबसे गहरा तो यही है चैलेंजर डीप, जो कि मैरियाना ट्रेंच में है। उसके बाद Brownson deep second Puerto Rico trench में, फैक्टोरियन डीप साउथ सैंडविच और इंडियन ओशन में एक जावा। आप इस इमेज के माध्यम से देख सकते हैं जो कि मैरियाना ट्रेंच है वो उसकी लोकेशन पैसिफिक ओशन में है। और इसके साथ ही जो जावा है वो, वो भी यहाँ पर ही है हिंद महासागर के में। ऑल्सो अदर जितने भी पॉइंट हैं उनकी लोकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। नाउ आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा, जितनी चीज़ें मैंने बताई हैं आपको इससे रिलेटेड, स्पेशली मत्स्य 6000 जो कि सबमर्सिबल व्हीकल है, यही हमारा इंपॉर्टेंट सबसे व्हीकल है क्योंकि यही डीप ओशन, अ, सर्वे के लिए यही, अ, समुद्र में भेजा जाएगा। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। ऑल्सो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पेज पर। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, अपना फीडबैक अवश्य दें। So thank you for watching this, have a great day.